नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ दिग्गज एक ऑटो सेक्टर के बारे में, जिसके नाम आप पहले ही देख चुके हैं, जिसके नाम है आ, maruti सुजुकी। तो maruti सुजुकी के बारे में आज बात करूंगा क्योंकि maruti सुजुकी से एक जो न्यूज आया है वो बहुत BREAKING NEWS है और बहुत बड़ा न्यूज़ है। और मुझे लगता है इस तरीके से न्यूज़ आपको हमेशा फॉलो करना चाहिए, क्योंकि इस तरीके से न्यूज़ आपको stock का जो परफॉर्मेंस है वो हमेशा आपको बताते जाएंगे, क्योंकि आपका stock, आपका कंपनी, जिस कंपनी में आप निवेश करके रखे हैं उसका परफॉर्मेंस किस तरीके से हो रहा है उसके ऊपर आपका एक अंदाज़ा लग जाएगा। तो उसी के ऊपर बात करूंगा, तो वीडियो को पूरा देखिए और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको daily basis stock market information and updates चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो फटाफट शुरू कर लेते हैं आज के स्टॉक मार्केट डिटेल्स के बारे में। तो वीडियो शुरू करने से पहले और एक चीज़ आपको जरूर बता, बताना चाहता हूँ, आप डेली बेसिस इंटरडे में काम करते हैं तो नीचे टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहाँ से जाकर ज्वाइन हो सकते हैं। और अभी तक अपने डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया हो तो नीचे लिंक से जाकर ओपन भी कर सकते हैं। तो चलो देख लेते हैं आज के stock के न्यूज़ के बारे में। तो सबसे पहले आपको मैं चार्ट पैटर्न के ऊपर लेके जाता हूँ। यहाँ पे चार्ट पैटर्न आपके सामने ओपन करके रखा हूँ, आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो चार्ट पैटर्न का जो फिगरेशन है, तो आज के दिन करीबन साढ़े तीन परसेंट तक तेजी देखने को मिला। बहुत दिनों के बाद maruti सुजुकी में इस तरीके से परफॉर्मेंस देखने को मिला है। तो देखिए इस तरीके से परफॉर्मेंस आपको देखने से कुछ आ, सोचना चाहिए कि क्यों इतना तेजी देखने को मिला, उसके पीछे रीज़न क्या है, कारण क्या है, और वो कारण कितना फ्यूचर ओरिएंटेड है, मतलब फ्यूचर के लिए वो कारण कितना सस्टेनेबल रह सकते हैं। तो उसके ऊपर आपको हमेशा रिसर्च करना पड़ेगा। तो उसी के बारे में बात करूंगा, तो पूरा देखते जाइए, स्किप मत करिए वीडियो को, नहीं तो बहुत सारे चीज़ आप मिस कर जाओगे। तो आप stock market में कंटिन्यूसली रहना चाहते हैं तो हमेशा आपको एक चीज़ मैं सिखा के आया हूँ कि आपको हमेशा stock के जितने सारे न्यूज़ आते हैं उसको फॉलो करना चाहिए। देखिए न्यूज़ को देखकर आप इंटरडे मत कर लेना, क्योंकि इंटरडे में बहुत सारे ट्रिक्स होते हैं, बहुत सारे टेक्निकल चार्ट पैटर्न के बारे में जानना होता है। तो उसके बारे में आपके पास नॉलेज है तो आप ज़रूर कर सकते हैं, मगर यहाँ पे मैं लॉन्ग टर्म के लिए बात करने वाला हूँ। तो लॉन्ग टर्म के लिए ज़रूर इस कंपनी के ऊपर क्या राय होने वाला है उसी के बारे में यहाँ पे बात करूँगा। तो वीडियो को पूरा देखते जाइए, तभी आपको सारे डिटेल्स क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं न्यूज़ के ऊपर चला जाता हूँ। न्यूज़ से ही आपको पता चलेगा कि कौन सा वो न्यूज़ है जिसके लिए इतना तेज़ी देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे मैं न्यूज़ के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ही कारण है, जो कारण है maruti सुजुकी एक्सपोर्ट, मतलब जितने सारे गाड़ी एक्सपोर्ट करते हैं उसका रिकॉर्ड ब्रेक किया और अभी फिलहाल जो देखा जाए सबसे ज़्यादा टॉप लेवल रिकॉर्ड को यहाँ पे बनाया है। Record two lakhs five thousand four hundred fifty cars in twenty twenty one, मतलब इस सालों में, मतलब 2021 पिछले सालों में जब आ, इसका जो फिगरेशन देखा जाए वो करीबन करीबन दो लाख से भी ज़्यादा, दो लाख पाँच हज़ार से भी ज़्यादा यहाँ पे गाड़ियाँ बेचा गया है, मतलब सेल्स किया गया है। बहुत अच्छा खासा गाड़ियाँ यहाँ पे एक्सपोर्ट किया गया है। तो इसका कारण ही यहाँ पे आज के दिन उछाल देखने को मिला। जो ये जो न्यूज़ आया था उस न्यूज़ के कारण से ही आज के दिन ज़बरदस्त बाइंग हुआ इस कंपनी के ऊपर। तो इसीलिए यहाँ पे देख सकते हैं जितने सारे Nifty के थर्टी ये एट जो shares है, जो एक्चुअली आज के दिन टॉप गेनर है, उनमें से नंबर वन पोजीशन में, नंबर वन पोजीशन में कौन है? maruti सुजुकी। तो maruti सुजुकी आज के दिन में बहुत अच्छा खासा एक परफॉर्मेंस दिया। उसके पीछे सिर्फ एक ही रीज़न है, वो रीज़न यहाँ पे आपको देखने को मिला है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जितने सारे गाड़ी एक्सपोर्ट किया जा रहा है उस एक्सपेक्ट एक मतलब एक एक्सपोर्ट के माध्यम से ही यहाँ पे रिपोर्ट आया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं maruti सुजुकी, यहाँ पे देखिए जो यहाँ पे बात यहाँ पे चल रहा है, टोटल इंडिया से जो तो, मतलब सेलिंग जो स्टार्ट किया था वो 1986 से 1987 इस साल से स्टार्ट किया था एक्सपोर्ट। और देखा जाए टोटल जो एक्सपोर्ट किया, टोटल यूनिट जो एक्सपोर्ट किया करीबन Maruti Suzuki has exported 21.85 lakhs unit. इतना ज़्यादा एक्सपोर्ट बाहर की कंट्री में कर चुके हैं, पहले ही कर चुके हैं, ऑलमोस्ट इस एक्सपेक्ट मतलब एक्सपोर्ट को कंप्लीट कर चुके हैं। और तो यहाँ पे जो रिपोर्ट पब्लिश किया गया है उसके माध्यम से आपको बोलूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Maruti Suzuki has create a new record by exporting, मतलब जितने सारे एक्सपोर्ट किया है इतना दिनों तक, उसके रिपोर्ट के हिसाब से maruti सुजुकी करीबन करीबन दो लाख पाँच हज़ार चार सौ पचास व्हीकल्स यहाँ पे मतलब एक्सपोर्ट किया है। और यहाँ पे जो इसका जो मैन्युफैक्चरिंग रिकॉर्ड है उसको भी रिकॉर्ड ब्रेक किया है। तो ये एक चीज़ ही आपको हमेशा याद रखना चाहिए, कोई भी stock भाग रहा है तो उसके पीछे कारण देखना चाहिए। ऑब्वियसली जो कारण है, मुझे इस कारण को बहुत सस्टेनेबल लगा और बहुत पॉजिटिव लगा, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं टोटल सेलिब्रेटिंग, यहाँ पे देखिए celebrating export of two million vehicle, two million vehicle, two million मतलब आप, आप जानते हैं 20 लाख से भी ज़्यादा होते हैं, तो 2 मिलियन से भी ज़्यादा यहाँ पे टोटल गाड़ियाँ बेचा गया है फ्रॉम इंडिया। इंडिया से इतना गाड़ी बाहर कंट्री में बेचा गया है, तो इसका इफेक्ट इम्पैक्ट तो आपको देखने को मिलेगा ही। तो उसीलिए आज के दिन यहाँ पे नज़रिया देखने को मिला। और बाकी जो डिटेल्स है आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना गाड़ी कितना बेचा गया है, कौन सा कौन सा मॉडल यहाँ पे बेचा गया है, उसी के बारे में यहाँ पे डिटेल्स बताया जा रहा है। तो सिर्फ एक न्यूज़, एक न्यूज़ के चलते हुए आज के दिन इतना ज़बरदस्त उछाल देखने को मिला। देखिए सिर्फ maruti सुजुकी लीडर है, लीडर कंपनी है, तो इसके परफॉर्मेंस अगर अच्छा हुआ तो बाकी सारे के सारे कंपनी का परफॉर्मेंस भी अच्छा देखने को आपको मिल सकता है। तो इसीलिए आप देखेंगे तो ऑब्वियसली जितने सारे मतलब जितने सारे व्हीकल्स है, जितने सारे ऑटोमोबाइल कंपनी के जितने सारे गाड़ियाँ हैं, तो उनमें देखा जाए अच्छा खासा आज के दिन मूवमेंट देखने को मिला, क्योंकि आप ऑटो सेक्टर को देखेंगे तो सबसे ज़्यादा तेज़ी आज ऑटो सेक्टर में ही देखने को मिला था। तो maruti सुजुकी उनमें से नंबर वन पोजीशन में आज आज के दिन रिकॉर्ड ब्रेक हाई किया। और इस इस कंपनी के बारे में मैं लॉन्ग टर्म के लिए हमेशा आपको ज़रूर बताता हूँ। लॉन्ग टर्म के लिए ज़बरदस्त एक पॉजिटिविटी है इस कंपनी के ऊपर। आप इस कंपनी के ऊपर फोकस ज़रूर रख सकते हैं। अभी देखिए फ़िलहाल जो पोजीशन है, फ़िलहाल जो फिगरेशन है, तो अभी तो एक साइड बेसिस पैटर्न में है। आप देखेंगे तो यहाँ पे अभी तक डाउनफॉल और साइड बेसिस पैटर्न में चल रहा है। जब इस रिकॉर्ड को ब्रेक करेगा, जब इस हाई लेवल को टॉप लेवल को ब्रेक करेगा, तो एक बहुत बड़ा आपको अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो मेरे कहने का मतलब आप समझ चुके हैं। तो आप इस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखे हैं तो आपको लॉन्ग टर्म के लिए सोचना चाहिए। शॉर्ट टर्म के लिए सोचेंगे तो कि शॉर्ट टर्म के लिए इंटरडे, स्विंग ट्रेडिंग इस तरीके से परफॉर्मेंस के लिए आपको टेक्निकल चार्ट पैटर्न के नॉलेज होना चाहिए। उसके बाद आपको मार्केट के बहुत सारे चीज़ आपको सीखना चाहिए, तभी आप अच्छा खासा पैसा कमा पाएंगे। मगर मुझे लगता है यहाँ पे जो लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी बहुत आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे सकता है। तो कंपनी के बारे में बात करूँ तो company obviously large cap company है। करीबन two lakh thirty four thousand crore से भी ज़्यादा इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और तो कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन आप देख ही चुके हैं कितना अच्छा खासा मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और यहाँ पे करंट जो प्राइस है, इसका करंट प्राइस भी सिनेरियो आप देख सकते हैं। तो कंपनी का जो पी रेशियो है वो 56.9 इसका पी रेशियो भी है, मतलब थोड़ा सा हाई लेवल में इसका पी रेशियो देखने को मिला है। कंपनी का जो बुक वैल्यू है वो करीबन 1730 है। तो कंपनी का और भी चीज़ आपको जो देखने को मिला, रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड बहुत लो लेवल में है, जरूर है, फाइव परसेंट है और return of equity four point four zero percent है। तो इंडस्ट्रीज जो पी रेशियो है मुझे बहुत बहुत हाई लेवल में देखने को मिला है। इंडस्ट्रीज पी रेशियो बहुत हाई लेवल में है, उसके हिसाब से इसका पी रेशियो बहुत कम है। मगर आप खुद कंपनी का खुद का पी रेशियो देखेंगे तो थोड़ा सा हाई लेवल यहाँ पे देखने को जरूर मिलेगा। कंपनी का जो प्रोमोटर के पास होल्डिंग है वो 56.4% है। कंपनी का जो नेट एनुअल एनुअल इनकम जो है वो उसके हिसाब से बात करूँ तो नेट एनुअल जो इनकम है 4389 है। कंपनी के पास जो कर्जा है 221 करोड़ है। देखा जाए कंपनी जो इसका जो कर्जा है वो ना के बराबर है, मतलब कोई भी कर्जा नहीं है। आप डेट फ्री कंसीडर कर सकते हैं इसका, इसका परफॉर्मेंस के हिसाब से इसको डेट फ्री कंसीडर आप कर सकते हैं। और कंपनी का जो बाकी जो डेटा है, बाकी जो डिटेल्स है, उसके बारे में बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी का जो प्लेजिंग है, मतलब कंपनी का जो शेयर होल्डिंग है, शेयर होल्डर जो 54% होल्ड करके रखा है, तो कोई भी प्लेजिंग नहीं करके रखा, मतलब कोई भी शेयर गिरवी नहीं रखा है यहाँ पे। ये एक पॉजिटिव है कंपनी के लिए। कंपनी के पास कैश फ्लो भी ज़बरदस्त है, सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़। और कंपनी का ईपीएस देखिए, earning per share one hundred thirty nine rupees है अर्निंग पर शेयर। तो अच्छा खासा एक आ, मतलब परफॉर्मेंस यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। और मुझे लगता है इस कंपनी के ऊपर आप निवेश करके रखा है तो ऑब्वियसली लॉन्ग टर्म के लिए सोचिए, क्योंकि कंपनी इंडिया का एक ज़बरदस्त एक लीडिंग पोजीशन में रहने वाला कंपनी है। तो मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से कंपनी देखिए नंबर वन पोजीशन में है, क्योंकि इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन एक बार देख लीजिए, दो लाख से भी ज़्यादा, दो lakh thirty eight thousand, two lakh thirty eight thousand से भी ज़्यादा इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है। इतना बड़ा मार्केट कैपिटलाइजेशन कंपनी लेकर बैठे हुए हैं, तो इस कंपनी के ऊपर तो आपको रहना बनता ही है। तो क्योंकि कंपनी का हर पैरामीटर आपको पॉजिटिव देखने को मिलेगा। हाँ, ऑब्वियसली आप देखेंगे साल भर की जो रिजल्ट है, साल भर की जो प्रॉफिट ग्रोथ है, वो भी आप देखेंगे तो हर साल में जरूर प्रॉफिट किया है। हाँ, 2018 में seven hundred, seven thousand eight hundred, nineteen में seven thousand, six hundred, sorry, seven thousand six hundred crore का टोटल प्रॉफिट हुआ है। उसके बाद जो फिगरेशन आपको देखने को मिला थोड़ा सा यहाँ पे कम हुआ, क्योंकि कोरोना के सिचुएशन में ज़्यादातर सेलिंग कम हुआ, तो इसीलिए यहाँ पे ऑल ओवर एक्स वो मतलब बिजनेस थोड़ा सा डाउन हुआ, तो इसीलिए इसका इम्पैक्ट यहाँ पे देखने को मिला। मगर इसके लिए आपको कुछ घबराने की बात नहीं, क्योंकि कंपनी का अभी तक जो रिटर्न का परफॉर्मेंस है वो फिलहाल एक साल में नेगेटिव है, तीन साल में तीन परसेंट रिटर्न दिया, पाँच साल में सात परसेंट, दस साल में ट्वेंटी थ्री परसेंट। तो इस कंपनी के ऊपर आप लॉन्ग टर्म के लिए सोचिए, तभी आपको कुछ फ़ायदा मिल सकता है। शॉर्ट टर्म के लिए सोचेंगे तो इंटरडे कर लीजिएगा, स्विंग ट्रेडिंग के लिए आपको टेक्निकल फंडामेंटल सारे कुछ सारे चीज़ आपको देखना पड़ेगा। तो प्रोमोटर के पास जो होल्डिंग है, प्रोमोटर के बारे में बात करें तो 56% होल्डिंग प्रोमोटर के पास है। देखिए पहले भी fifty six, fifty six percent था, अभी भी 56% होल्डिंग प्रोमोटर के पास ही है। साथ ही साथ यहाँ पे जो एफ I S के पास है वो 22% है, डी I S के पास है वो करीबन fifteen point nine eight percent है, पब्लिक के पास जो शेयर है वो 5.13% है। तो ओवरऑल सबके पास हिस्सेदारी ज़बरदस्त देखने को मिल रहा है। तो इस कंपनी के ऊपर आपका निवेश है तो लॉन्ग टर्म के लिए जरूर सोचिए, शॉर्ट टर्म के लिए मत सोचिए। मेरे कहने का मतलब समझ चुके हैं, तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं अगले नया stock लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।